लक्षमन और सीता के रोमांस वाली इस तस्वीर पर नया वबाल मचा है जिहां भले ही रामानन सागर की रामायन में सुनी लहरी को भाई भाभी भग दिखाया गया हो लेकिन सोशल मीडिया पर उनकी और भाभी मसीता की इस रोमांटिक तस्वीर को देखकर फैंद अप शर्म से पानी पानी हो रहे हैं वलब इस तस्वीर के पीछे की पूरी सच्चाय क्या है यह हम आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आप लक्षमन सीता यानी दिपिका और सुनील की इस तस्वीर पर एक नजर डालिए तस्वीर में दिपिका शर्माते हुए मुस्कुरा रही हैं तो वहीं सुनील उन्हें प्यार भरी नजरों से टुकुर टुकुर देख रहे हैं तस्वीर में दोनों के एक्स्प्रेशन देखने लाइक है अब सुनिए इस तस्वीर की सचाई वर अगर आप कोई लगता है कि तस्वीर फैनमेड है या फिर मौफट है तो हम आपको बता दें कि ये कोई करामात नहीं बलगी एकदम सची तस्वीर है इस तस्वीर को हाल ही में खुद सुनील लेरी नहीं अपने ट्विटर अकाउंट पर शेर किया है लेकिन इस तस्वीर के सामने आने के बाद से ही सोशल मीडिया पर ये तस्वीर छा गई है और काफी वाइरल है तस्वीर शेर कर सुनील ने लिखा है सुनील के कैप्शन से साफ है कि रामायन से पहले वो और दिपिका एक दूसरे सीरियल में काम कर चुके हैं लेकिन फर्क यह है कि उस सीरियल में इन दोनों की जोरी बनी थी ना कि दोनों देवर भावी के रोल में थे लेकिन अब जब से फैंस की नजर इस तस्वीर पर पढ़ी है तब से सभी काफी अचंवित हैं सोशल मीडिया पर इनकी इस तस्वीर के अब काफी चर्चे हैं जहां कुछ फैंस को इस तस्वीर में दिपिका और सुनील के कैमिस्ट्री वहा रही है तो वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी लोग हैं जुनका मानना है कि रामायन के दौर में ऐसी तस्वीर पोस्ट करने से सुनील को थोड़ा बचना चाहिए था किरब लोगों का अचंबित होना लाजमी ही है क्योंकि रामायन में भावी मा के किरदार में जिस तरह दिपिकाल चिकलिया की ओर सुनील कभी नजरे उठाकर भी नहीं देखते थे वो उनके साथ इस कदर रोमांटिक दिख रहे हैं अब ही उस दोर में ये तस्वीर इसलिए भी भायल नहीं हुई थी क्योंकि शोके प्रडियूसर खास दोर पर उन चूजियों का ध्यान रखते थे कि इस तरह की तस्वीर इंबाहर ना आए क्योंकि 1987 की दोर में रामसीता लक्षमन की पब्लिक इमेज का काफी खयाल रखा जाता था क्योंकि इससे लोगों की भावनाएं आहत हो सकती थी लोग इनके क्यालेक्टर को असली समझते थे लेगिन अब धीरे धीरे करके शो से जुड़े किरदारों की निज्जी सिंदिगी से जुड़ी कई रोचक कहानी और किस्से सामने आ रहे हैं जो काफी दिल्चस्प हैं और अब बात जहां तक इस तस्वीर की है तो इस वाइरल हो रही तस्वीर पर अब आपका क्या ओपीनियन है आपका क्या कहना है इसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में आप भी अपनी राए दिल खुल कर दे सकते हैं